ए गुरुवर त्री बार नमस्तु ये प्रश्ण बेटे का अमेरिका से है वो जानना चाहता है कि हे गुरुवर हमारा धर्म हमें अनिकांतवाद सिखाता है पर हम देखते हैं कोई दूसरे की बात को सुनना वो समझना नहीं चाहता वो हम भी किसी ओर की बात को अच्छे से और इसी कारण कर्म कांड को ही धर्म कर्म बेठे हैं वो जो धर्म का मूल सुरूप है परिनामों में विशुद्धी उससे हम दूर होते जा रहे हैं तो भगवन ये बताइए कि हम अपने मार्गों को अनिकांत में कर्द कर किस प्रकार कल्यान के पत पर प्रशस्त हो सकें ये प्राया हमारे सभी धार्मी का उधारनाओं के साथ हुआ है हमने अपने सिध्धानतों और आदर्सों को पोथियों के पन्नों में समेट के रख दिया जिसे हमें जीवन वहवार में उतारना चाहिए ये बात बिल्कुल यथारत है कि अनिकांत नित वहवार की वस्तु है हमने उसे केवल सास्त्री आदर से बना रखा है जिस दिन मनुश अपने जीवन वहवार में इस अनिकांत को चरितारत कर लेगा उसे दिन वो सुखी होगा और दुनिया शान्त होगे हमें इस तत्त को अपनाने की जरुवत है बैचारिक शहिशनुता तभी बढ़ेगी जब हमारी सोच अनिकान तात्मा को बैचारिक शहिशनुता के अभाओं में हम अपने जीवन की वास्तावी की प्रगती करने में भी आश्रमत होंगे इसलिए आपके बेटे ने जो सवाल किया है बिल्कुल यथार्त किया है हम अगर इस तरह की कट्टा पून बात करे कट्टा पून बात करे और बैचारिक रूप शहिशनुता का पर्चे दे तो वे एक विकार का अधर्म है हमें इसका ध्यान रखना चाहिए इस मामले की आड़ लेकर कैके बार लोग कुछ गलत भी कर बैठते है अने कानतात्मक दिष्टिकों अपनाने का मतलब यह नहीं है कि आप बिना रीड के बन जाओ अपनी बात को अपनी दिष्टि से सही मानते हुए सामने वाले की बात को उसकी दिष्टि से समझने का प्रयास करे और उसकी दिष्टि से उसे मानता दे यह अने कानती की मूल अवधारना है मैं भी तुम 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 भी सुखी और कोई नहीं होगा लेकिन किसी ने एक वाक के बहुत अच्छी कही थी लोग धर्म के लिए लड़ेंगे कटेंगे मरेंगे लोग धर्म के लिए लड़ेंगे कटेंगे लोग धर्म के लिए लड़ेंगे कटेंगे मरेंगे पर जीएंगे नहीं यह विडमना है हम जीना सुरू करें धर में की वास्तविकता को समझने की कोशिश करें यदि यह हमारे शामने आ जाए हमारे जीवन में उतर जाए तो फिर हमारे शामने कोई शमश्चा ही सेश नहीं रहे तभी परिणामा में विश्युद्धी आएगी।